नमस्कार, पूनम की आवाज चैनल में आपका स्वागत है, बहुत समय पहले की बात है, एक बहुत ही न्याय प्रिय राजा था, वो अतरी नामक नगर में राज करता था, वो बहुत ही धनवान, वैभवशाली, बुद्धिमान और न्याय प्रिय राजा था, वो अपनी प्रजा से बहुत प्रेम करता था और हर समय अपनी प्रजा को खुश देखना चाहता था वो चाहता था कि मेरे राज्य में हर आदमी और और बच्चे को इनसाफ मिले किसी भी व्यक्ती को किसी भी तरह कष्ट ना होने पाए इसलिए सारी प्रजा उसकी जय जयकार करती थी और उसकी प्रशंसा के डंके पेटी थी उनके पास सिपाही हाथी घोडे दास दासिया धन दौलत सब कुछ था लेकिन उसे राजा की कोई संतान नहीं थी संतान ना होने के कारण राजा रानी बहुत ही दुखी रहते थे उन्होंने संतान प्राप्ती के लिए हर तरह का दान धर्म, धार्मेक अनुष्ठान जब मंत्र व्रत और पूजा पाठ किया लेकिन कोई फायदा नहीं हुआ समय के साथ राजा रानी दोनों ही बुड़ापे की ओर बढ़ते गए बुड़ापे की ओर बढ़ते हुए राजा रानी दिन रात इसी गहन सच में खोए रहते की अब हमारे इतने बड़े राज्य का क्या होगा? हमारी इस राज्य का वारिस कौन बनेगा? हमारे राज्य की प्रजा की जिम्मेदारी कौन लेगा? राजा रानी दिन रात इसी चिन्ता में घुलने लगे उन्हें खाने पीने की भी सुध नहीं रहती एक सुभा राजा के दरबार में एक साधू आता है तो दासी रानी को इसकी जानकारी देती है रानी दासी से कहती है कि यह मेरा अन्त्यम दान धर्म है इसके बाद मैं अपने हाथों से कोई दान धर्म नहीं करूंगी रानी चावल भर थाल हाथ में लेकर बाहर आती है जब वो साधु की जोली में भिक्षा डालने के लिए आगे बढ़ती है तो उसके चहरे पर छाई परेशानी साधु की दृष्टी में आती है वो साधु रानी से पूछता है कि रानी साहिबा क्या हुआ है आप इतनी उदास क्यूं है तब रानी साधु महाराज को सारी हकीकत बताती है और सिसकने लगती है रानी के दुख को समझते हुए वो साधु कुछ पल के लिए गंभीर हो जाता है और फिर कहता है कि रानी साहिबा आप चिंता मत कीजिए आपकी संतान की इच्छा पूरी हो जाएगी आपकी कोक से एक पुत्र जन्म लेगा परन्तु आपका वो पुत्र केवल 14 साल तक ही आप लोगों को मिलेगा 14 साल के बाद वो इस मृत्यू लोख में नहीं रह पाएगा रानी साहिबा इससे बढ़कर आपको कुछ देना मेरे लिए संभव नहीं है अपनी बात पूरी करते करते उसे साधू ने अपनी जोली में हाथ डाला और थोड़ी सी विभूती निकाल कर रानी को दी साधू महराज ने विभूती देते हुए कहा कि रानी साहिबा आप और महराज दोनों इस विभूती को बता कर ग्रहन करना इश्वर की कृपा से बहुत जल्द ही तुम्हें पुत्र प्राप्ती होगी इतना कहकर वो साधू अपनी राह चला गया उसके जाने के बाद रानी सोने लगी की 14 साल तो 14 साल ही सही उतने समय के लिए तो हमें पुत्र मिलेगा यही काफी है 14 साल के उसके जीवन काल में मैं उसे जीत जान से बड़ा करूंगी उसे धेर सारा लड़ दुलार दूंगी मैं अपनी संतान की हर मुराद पूरी करूंगी उसे रात अपना सारा राजकाज खत्म करके राजा जब रानी के महल में गए तो रानी ने सारी बात राजा को बताई और साधु की दी हुई विभूती राजा को दिखा कर बोली कि साधु महाराज ने यह विभूती हम दोनों को ग्रहन करने के लिए कहा है रानी की बात सुनकर राजा ने निराश भाव से कहा कि रानी हमने इतना दान धर्म किया जब तप किया लेकिन कोई फल नहीं मिला यदि हम पर भगवान की कृपा होती तो अब तक हमें पुत्र की प्राप्ती हो चुकी होती अब इस विभूती से हमें क्या संतान प्राप्ती होगी रानी बोली की जब हमने इतना सब कुछ किया तो अब ये भी सही क्यूं खामखा उसे साधु के क्रोध को बुलवा दे इसके बाद राजा और रानी दोनों नहाते धोते हैं अपने भगवान और अपने पुर्खों का नाम स्मरण करते हैं इसके बाद उसे साधु महराज का स्मरण करके वो विभूती बात कर दोनों खा लेते हैं उसके बाद दोनों निश्चिंत होकर सो जाते हैं कुछ दिन गुजर जाते हैं और साधु महाराज द्वारा कहे अनुसार रानी गर्भवती हो जाती है राजा रानी दोनों की खुशी का ठिकाना नहीं रहता राजा रानी से बोला की महारानी हम पर सच्मुच साधु महाराज की कृपा हो गई दोनों ने आने वाली संतान के सपने देखने शुरू कर दिये समय आने पर रानी ने एक सुन्दर गोरे चीते पुत्र को जन्न दिया राजा ने बड़ी धूमधाम से पुत्र का नामकरण किया सारे राज्य में आठ दिन तक उत्सव मनाया गया अब पुत्र की कुंडली देखने के लिए राज्य के सबसे विद्वान पंडित जी को बुलाया गया कुंडली देखकर पंडित जी बड़े चिंतित हो गए पंडित जी कहने वालों की महराज हमारा राजपत्र सिर्फ 14 साल तक हमारे पास रहेगा राजा को ये बात पहले से ही पता थी राणी को भी साधु महराज की बात याद थी दोनों चुप रह जाते हैं राजा और रानी बड़े लाड़ प्यार से बेटे की परवरिश करते हैं उसकी हर ख्वाहिश पूरी करते हैं महराज और महरानी सोचते हैं कि थोड़े समय के लिए ही सही भगवान ने उनकी संतान की मुराद पूरी कर दी इसे वे समाधान मानते हैं राजपत्र दिन प्रतिदिन बड़ा होता है। जब वो साथ साल का हो जाता है तो राजा एक अच्छे गुरू की नियुक्ती करके उसे पढ़ाई लिखाई राज, शास्त्र, शास्त्र, विद्या, घर, सवारी इत्यादी बारा विधाओं का शिक्षन देते हैं। वो शास्त्र विद्या में पारंगत हो जाता है और जब राजकुमार बारा साल की उम्र का हो जाता है तब राजा रानी एक अच्छी सी राज कन्या खोज कर उसकी शादी कर देते हैं। ऐसे ही दो और साल बीच जाते हैं। जब राजकुमार चौदा साल का होने वाला होता है तो एक दिन राजकुमार राजा से बोलता है कि पिताजी मैं अपना सारा राज्य घूम कर देखना चाहता हूं। आज तक मैंने सिर्फ इस रजवाडों के अतिरिक्त कुछ नहीं देखा है। बेटी की बात सुनकर राजा चिंतित हो जाते हैं क्योंकि राजकुमार को चौदावा साल शुरू हुआ था। अब कोई अन्होनी होने का वक्त नजदी का पहुँचा था लेकिन राजा ये सब बाते पुत्र को नहीं बता सकता था। राजा अपने चहरे पर खुशी लाकर बेटे से कहता है कि हाँ हाँ बेटा जरूर जो तुम्हें अपना सारा राज्य घूम कर देखना चाहिए। हमारा राज्य कैसा है कहां पर क्या है ये सब तुम्हें जानना चाहिए। कल मेरे बाद तुमको ही तो इस राज्य का राजा बना है परन्तु एक बात का ध्यान रखना की तुम कहां जा रहे हो क्या कर रहे हो ये बात अपनी पत्नी को नहीं बताना। राजकुमार कहता है, ठीक है पिताजी जैसा आपने कहा है, मैं वैसा ही करूंगा इस प्रकार कई दिन और निकल जाते हैं, फिर एक दिन एक घटना घटती है रोज की तरह उसे दिन भी राजपुत्र दिनब अपनी पत्नी के साथ मौजमस्ती करता है खुशिया मनाता है लेकिन वो रात को ठीक बारा बजे अपने बिस्तर से उठकर बाहर चला जाता है और सुभा होने से पहले ही वापस आकर अपने महल में सो जाता है की बाद ऐसे बहुत दिनों तक चलता रहा अब रात पुत्र का 14 वा साल खत्म होने में कुछ ही दिन बाकी रह गए थे एक रात उसकी पत्नी यानी छोटी रानी रात में जाग जाती है वो देखी है की राजपत्र बिस्तर पर नहीं है वो उसे महल में सब जगह देखी है लेकिन राजपत्र कहीं भी नजर नहीं आता वो सोचती है कि अब वो क्या करेगी इसके बारे में किस रहेगी क्या कहेगी वो चुप-चाप रहती है भोर होने पर वो देखी है कि उसका पती अपनी जगा सोया हुआ है वो अपने पती से रात की घटना के बारे में कुछ नहीं पूछता दूसरी रात भी वैसे ही होता है तीसरी रात चौथी रात ऐसे बहुत दिन तक चलता है छोटी रानी बहुत ही चिंतित हो जाती है पती रात को जाता कहा है, किस मिलने जाता है? उसके मन में धेर सारे सवाल उठाते हैं लेकिन राजपत्र से पूछने में उसे डर लगता है शायद पती गुस्सा कर बैठे साफ ससुर से पूछने के बारे में सोचा तो उसकी कल मर्यादा भी में आ जाती थी इस तरह मन ही मन वपरेशान रहने लगी इस हालत में उसे खाने पीने में दिल्चस्पी नहीं होती वो दुबली पतली हो जाता है उसे राज्य में फूल बेचने वाली एक बुध्धी मालिन थी वो हमेशा छोटी रानी को फूल देने उसके महल में आती थी उसे बुढिया का ध्यान छोटी रानी पर जाता है वो उससे पूछता है कि बेटी तुम्हें किस बात का दुख है तुम इस तरह सूख कर कांटा क्यूं बनती जा रही हो उसे पर छोटी रानी कहती है कि अम्मा तुम्हें क्या बताओ तुम्हारा राजपत्र हर रात बिस्तर पर से उठकर कहीं चला जाता है और सुभा होते ही वापस आकर सो जाता है वो कहां जाता है ये सोच सोच कर मैं अन्ना जल ग्रहन नहीं कर पाती और इसी परेशानी में सुख सह कर इस तरह कांटा बन गई हूँ बुढिया सब बात सुनकर उसे एक उपाय बताती है कि बेटी तुम ऐसा करना आज रात तुम सोना मत उसके पीछे पीछ जाकर देखना कि वो कहां जाता है और क्या करता है आज रात तो अच्छी तरह से उसकी पहरेदारी करना छोटी रानी कहती है कि अगर मुझे नीन्द आ गई तो मैं क्या करूंगी बुढिया बोली कि तुम्हें नीन्द ना आए इसलिए तुम एक काम करना अपने बाएं हाथ की उंगली में एक जख्म करना उसे पर थोड़ी सी मिर्च चीर लेना फिर तुम्हें बहुत जलन होगी और उसे पीरा से तुम्हें रात भर नीन्द नहीं आएगी रानी बुढिया के कहे अनुसार करती है उंगली की जलन से उसे बहुत देर तक नीन्द नहीं आती लेकिन बाद में वो सो जाती है दूसरे दिन सुभा बुढिया फूल लेकर उसके महल में पहुँचती है और पूछती है की क्या हुआ बेटी क्या तुम देख पाई की तुम्हारा पती कहां जाता है छोटी रानी कहती है की नहीं अम्मा पहले कुछ समय जलन के कारण मुझे नीन्द नहीं आई पर कुछ देर पस्चात में सो गई बुढिया रहती है कोई बात नहीं आज तुम उंगली पर पहले से थोड़ा बड़ा जखम करना और ज्यादा मिर्च लगाना दूसरी दिन छोटी रानी वैसे ही करती है परन्तु वो सिर्फ पती के बिस्तर से उठकर बाहर निकलने तक ही जग पाई वो उसके पीछे नहीं जा सकी क्योंकि उसे समय तक उसकी आँखे मूंद गई थी अगले दिन सुभा बुढिया आती है तो उसके पूछने से पहले ही रानी रोकर रहती है अम्मा मैं आज भी उनकी पहरेदारी ठीक तरह नहीं कर पाई बुढिया रहती है रोना नहीं बेटी सब कुछ ठीक हो जाएगा तुम आज रात जख्म और बड़ा करना और उसे पर ज्यादा मिर्च छड़कना बेटी तुम एक काम करना जब वो जाने के लिए निकलता है तो तुम उसका रास्ता रोक कर उससे पूछना की कहां जा रहे हो बुढिया ने जैसा बताया रानी वैसा ही करती है आज रात उसे नींद नहीं आती पती रात बारा बज़े बिस्तर से उठकर जब महल से निकलने के लिए चलने लगता है तो उसे बुढिया ने जैसे बताया था वो वैसे ही करती है वो दोड़कर पती का रास्ता रोक लेती है और कहती है कि आप कहां जा रहे हो, आप किसे मिलने जा रहे हो मुझे बताओ राजपत्रू से समझाने की बहुत कोशिश करता है कि देखो अगर मैं तुम्हें बता दिया तो मैं दोबारा तुम्हें नहीं मिल पाऊंगा रानी बोली की कोई बात नहीं ना मिल पाओ लेकिन आप रात के समय कहा जाते हो, यह मुझे बता दीजिए राजपत्र निप हो जाता है, पत्नी की जिद के आगे उसकी एक नहीं चल पाती ठीक उसी समय उसका 14 वा साल खत्म होकर 15 वा साल लगने वाला था वो सोचता है कि जो होता है वो हो जाने दो यह सोचकर वो कुछ चावल मित्रों से सिद्ध करके अपनी पत्नी को देकर कहता है कि इन चावलों को दोनों हाथों की मुठी में पकड़ना पहले दाएं हाथ में पड़े चावल मेरे उपर फेंखना तुम्हें पता चल जाएगा कि मैं कौन हूँ इसके बाद तुम बाएं हाथ में पड़े चावल मेरे उपर फेंखना तब मैं जैसा था तुम्हें वैसा ही मिल जाऊंगा लेकिन यदि तुम बाएं हाथ के चावल मेरे उपर फेकना भूल गई तो मैं तुम्हें कभी नहीं मिल पाऊंगा रानी बोली की मैं नहीं भूलूंगी ये कहकर रानी बड़े आत्मविश्वास के साथ दाएं हाथ में पड़े चावल पती के उपर फेक देती है तो राजपत्र एकदम एक विशाल घोडा बन जाता है एकदम उम्दा सफेद गर्दन पर लंबी आयत देखते दे वो तेजी से दोडने लगता है रानी उसे घोडे को एकदम भोचक्की होकर देखने लगती है और वो भूल जाती है कि पती ने उसे बाएं हाथ के चावल फेकने की बात कही थी कुछ ही समय में महल में कुछ चक्कर लगाने के बाद घोडा मेहर से निकल कर बाहर चला जाता है और उसकी आँखों के सामने से ओज़ल हो जाता है घोडा मेहल से बाहर जाता है रानी इंतजार करती रहती है लेकिन वो वापस नहीं आता अब रानी को बड़ा पश्चाताप होता है वो स्वयम को कोसने लगते हैं लेकिन अब उसका कोई फाइदा नहीं होने वाला था राजपत्र अब वापस नहीं आने वाला था सुभा होते ही महराज और महरानी को ये सब बात पता चलती है उन्हें बहुत दुख होता है वो समझ चुके थे कि उन्हें जिस बात का डर था वो अन्होनी घटना घट चुकी थी और अब वो शकर भी कुछ नहीं कर सकते थे दुख के कारण वो बिस्तर पकड लेते हैं और राह देखते हैं कि शायद किसी दिन उनका बेटा वापस आ जाए इस तरह एक महीना गुजरा है दो महीने गुजरते हैं तीन महीने गुजरते हैं और आखिर छे महीने निकल जाते हैं राजपत्र का कोई अता पता नहीं लगता राजपत्र को ढूंडने के लिए राज़े के गाव गाव में सिपाही भेजे जाते हैं लेकिन उन्हें कोई सफलता नहीं मिलती रानी यह सोचकर स्वयम को मन ही मन कोशती है कि उसकी अपनी है के कारण पती गायब हो गया और वो पती को खो बैठी वो प्राण लेती है कि वो कुछ भी करके अपने पती को ढूंड कर ही रहेगी और उसे घर वापस लेकर आएगी एक दिन वो सुभा उठकर सास ससुर के महल में जाती है और उनसे कहती है कि मैं अपने पती की खोज में जा रही हूँ महराजा महरानी को और क्या चाहिए था उन्हें उनका बेटा वापस मिलना चाहिए था वो बहु को जाने की अनुमती देकर कहने वालों की बेटी तुम जो चाहिए वो करो जहां जाना है वहां जाओ लेकिन हमारे बेटे को वापस लेकर आओ भगवान तुम्हें काम्याबी देरानी अब अपना शाही वेश बदल कर एक सेठानी बन जाती है उसके बाद उसने अपने कुछ दास दशन को कुछ नौकरों को अपने साथ में लिया कुछ सामान साथ लिया और राज्य की सीमा पर जाकर वहां एक भोजनाले खोल दिया वो वहां आने वाले सब यात्रियों को खाना मुफ्त में देने लगी उसने एक शर्ट रखी कि उसके भोजनाले में खाना खाने वाले को उसकी मालकिन को यानी राज कन्या को उसकी देखी हुई कोई अजीब चीज या घटना बतानी पड़ेगी वहां आने वाला हर नागरिक अपनी तरफ से मैंने ये देखा मैंने वह देखा कहकर वहां से मुफ्त में खाना खा कर जाता था परन्तु राणी को जो बात चाहिए थी वह अब तक मिली नहीं थी ऐसी ही कुछ दिन बीत गए इसी दोरान एक और घटना घटती है रानी के महल में फूल लेकर जाने वाली बुढिया के एक बेटा और बहुत थे उनका एक छोटा बेटा था यानी बुढिया का एक पोता था बेटा और बहु सुभा काम के लिए निकलते थे तो पोते को संभालने की जिम्मेदारी बुढिया पर रहती थी बुढिया दिन भर पोते को संभालती थी बुढिया को पान खाने की आदत थी एक दिन क्या होता है कि उसे पान लगाने के लिए चुना चाहिए था वो चुनाव तयार करने के लिए CPR लेकर आए इनकों को भून के लिए गोबर के कंधे चाहिए थे कांदे एकठा करने के लिए वो बस की टोकरी लेकर चरवाहे के मैदान में गई वहां मैदान में बहुत सारे गोबर के कंधे थे उन्हें जमा करते करते उसे घर आने में अंधेरा हो गया शाम होते ही बेटा और बहु कम से वापस घर पहुंचे तो उन्होंने देखा की बच्चा घर पर अकेला है और रो रहा है वे दोनों गुस्से से लाल पीले हो गए इतने में वो बुढिया घरा पहुंची बेटे ने पूछा तुम पोते को घर पर अकेला छोड़ कर कहा गई थी बुढिया बताने लगी की बेटा मैं गोबर के कंडे इकठे करने गई थी इस पर बेटा बोला दोबारा बच्चों को घर पर अकेला छोड़ कर मत जाना बुढिया कहने लगी नहीं बेटा मैं फिर ऐसा कभी नहीं करूंगी लेकिन दूसरे ही दिन बुढ़िया वबात भूल गई और फिर चरवाहे के मैदान पर कांदे इकठा करने चली गई शाम को जब बेटा बहु कम से वापस लोटे तो देखते हैं कि फिर बच्चा घर पर अकेला है और रो रहा है अब उसके बेटे की सहनशक्ती खत्म होने लगी और उसने बुढ़िया के वापस आने पर उसे घर से निकाल दिया बुढ़िया रात भर घर के बाहर अंधेरे में बैठी रही और सुबह होते ही हाथ में टोकरी लेकर कंदे इकठा करने के लिए निकल गई उसे पर कंडी इकठा करने का मानो पागलपन सवार हो गया था गंदे इकठा करते करते कब अंधेरा च्छा गया उसे पता ही नहीं चला उसे जब ध्यान आया तो गाउव का रास्ता भी ठीक तरह से दिखाई नहीं दे रहा था वो अंधेरे में आँखें भाड़ कर देखते देखते किसी तरह आगे निकल पड़ी कभी एक कपिला गाए छन छन की आवाज करते गले की घंती बजाते धमक कर उसे मैदान पर आ गई उसे देखकर बुढ़िया सोचने लगी कि अगर मैं इस गाए के पीछे पीछे जाऊंगी तो गफ तक पहुंच जाऊंगी ये सोचकर बुढ़िया उसे गाए के पीछे पीछ चल पड़ी वो गई एक एक करके छे मैदान पर करती है आखिर में वो सात्वे मैदान पर पहुंचती है वहां उसे मैदान में एक बड़ा सा पत्थर पड़ा था गई जाकर उसे पत्थर को अपना सिंग मारती है सिंग करने पर वो पत्थर दूर है गया और नीचे पाताल में जाने की सीडियां दिखाई देने लगी वो गए उन सीडियों से नीचे जाने लगी बुढिया ये सब देखती रही उसने और जट से जाकर गाय की पूंच को पकड़ लिया गाय की पूंच पकड़ कर वो बुढिया गाय के साथ नीचे पाताल में पहुंच गई पाताल में पहुंचते ही बुढिया गाय की पूंच छोड़ कर इधर उधर देखने लगी बुढिया ने देखा कि पाताल में सब जगह जगमगाहट है दिया दीप जल रहे हैं तभी तेज रोशनी गाय के उपर पढ़ती है और वहाँ अद्भुद घटनाई घटने लगती है गाय के नीचे जाते ही उसके गले में अपने आप सकल पढ़ गई छमचम करके दुधनी में कोई गाय का दूध धोने लगा लेकिन गाय का दूध निकालने वाला जो कोई भी होता है वो उसे दिखाई नहीं देता ये सब देखकर बुढ़िया बहुत घबरा गई और यह सोचती है कि मैं आज ये कहां फंस गई सोचते सच्दे वो यहां वहां छिपाने के लिए जगह ढूंडने लगी लेकिन उसे कहीं भी जगह नहीं मिली हर जगह उजाला ही उजाला था वो चुपचाप इस एक कोने में चुपकर खड़ी रहकर वो सब कुछ देखने लगी जो वहां पर उसके सामने हो रहा था कुछ पल के बाद वहां एक उम्दा सफेद घोड़ा आया वहां दो कुंड थे उसमें से एक कुंड में उसे घोड़े ने चलांग लगे और उपर आ गया अब उसे राजपुत्र का रूप प्राप्त हो गया राजपत्र बनने के बाद उसने दूसरे कुंड के पानी में सनान किया वहां रखे नए कपड़े पहने नजदी की एक सुन्दर पलंग था वो जाकर उसे पलंग पर बैठ गया उसके सामने अपने आप पांच पकवानों की थाली आ गई दूद की एक प्याली आ गई पांच सुपारी आ गई सामने एक दिया जल रहा था राजपूत्र ने खाना खाया दूद पिया पान, सुपारी खाया और बिस्तर पर लेट जाने से पहले सूर्यदेव का स्मरण करके सामने जलते दिये से पूछा की दिये दिये दिपान कर मेरे माता पिता क्या कर रहे हैं दिया बताने लगा की वो बेटे के शोक में डूबे हैं फिर वो पूछता है की राज्य कौन संभाल रहा है देर से उत्तर मिला राज्य प्रधान संभालता है राजपूत्र ने पूछा की मेरी पत्नी क्या करती है देर से उत्तर मिला की उसने चौराहें पर भोजनाले शुरू किया है और आते जाते लोगों से वो नई खबर के बारे में पूछता है ये कहते ही राजपत्र कहने लगा ठीक है उसके बाद वो सो गया बुढिया कोने में खड़ी रहकर ये सब देखती रही ऐसी अदभुत घटना उसने अपनी जिन्दगी में पहली बार देखी थी उसे अंदर ही अंदर चुल्बुलाहट होने लगी वो अपनी भूख प्यास सब भूल चुकी थी वो उत्सुकता से देखने लगती है कि आगे क्या होता है लेकिन उसके बाद कोई घटना नहीं घटती रात गुजर गई और सुभा हो गई सुभा होने पर पलंग पर सोया हुआ राजपतर उठा और उसमें फिर से पहले वाले कुंड में चलांग लगे तो अब वो फिर से घोड़ा बनकर कुंड से बाहर आ गया बाहर आते ही वो तेजी से उसे पाताल नगरी से बाहर निकल गया लेकिन वो कहा गया इसका बुढ़िया को कुछ पता नहीं चला उसके बाद पिछली रात की तरह कोई छम्म छम करके उसे गाए का दूध डूबने लगा जैसे ही दूध धोना खत्म हुआ गाए के गले की शकल अपने आप खुल गई और वो गय तेजी से उपर जाने वाली सीडियो की ओर भागने लगी गे को दोड़ते देखकर बुढ़िया सोचने लगी की अब गाए के साथ यहां से उपर जाना ही समझदारी है नहीं तो कोई मुसीबत आकर मेरे उपर टपक जाएगी उसने जट से गाए की पूंच पकड़ ली और गाए के साथ उपर आ गई गए जब उपर मैदान में पहुंची तो उसे सुरंग का रास्ता अपने आप बंध हो गया और उसके मुह पर एक बड़ा सा पत्थर पूर्ववत खड़ा हो गया उपर आकर वो गाए जंगल की ओर निकल गई तो इधर बुढ़िया एकदम बावली सी हो गई फिर पाताल नगरी में जो कुछ देखा था वो जल से जल किसी को बताने के लिए उतावली हो उठी एकदम याद आया कि नगर की सीमा पर कोई औरत भजनाले चलती है और नई बात बताने वाले को अच्छा खाना पीना मुफ्त में देती है वो सोचने लगी की क्यूं ना मैं ये बात उसे औरत को जाकर बताएं यदि उसे यह बात पसंद आ गई तो बाकी जीवन खाने पीने की जंजट से मुक्ती मिलेगी बुढिया ने मन में तै किया और तुरंत उसे भोजनाले के द्वार पर पहुँच कर वहां टांगे नगाडे के सामने खड़ी हो गई और जोर जोर से नगाडा बजाना शुरू कर दिया लगाने का इस तरह शौर सुनकर मालकिन यानी छोटी रानी मन में प्रसन हो जाती है कि शायद कोई बड़ी बात लेकर यहां आया है रानी सिपाहियों को आदेश देती है जाए और जो कोई आया है उसकी अच्छी तरह खातिरदारी कीजिए आदेश पाते ही सिपाही दोड़ कर नगर के पास आये तो देखा की एक बुढ़िया नगाड़ा बजा रही है उन्होंने उससे पूछा क्यूं बुढ़िया क्या हुआ नगाड़ा क्यूं बजा रही हो वो बुढ़िया बोली कुछ नहीं बेटा यहाँ खाना मुफ्त में मिलता है इसलिए आई हूँ सिपाही ने कहा तुम्हें खाना चाहिए जरूर मिलेगा लेकिन उसके लिए तुझे कोई नई बात बतानी पड़ेगी बुढ़िया बोली हाँ मैं बताऊंगी मुझे एक बात मालूम है यह सुनकर सिपाही उसे अंदर लेकर आए उनको मालकिन का आदेश था कि जो भी कोई बुढ़ा बुजुर्ग वहाँ आए उनके साथ अच्छी तरह पेशाना उनका अच्छा आधार आते थे करना सिपाही ने इस बुढ़िया का भरपूर आधार आते थे किया बड़ी सी थाली भरकर व्यंजन परो से बुढ़िया बहुत भूखी थी वो खाने पर तूट पड़ी खाना खाने के बाद एक सिपाही ने उसे पहनने के लिए एक नई साड़ी दी उसके बाद वो सिपाही उसे लेकर रानी के पास आए बुढिया और रानी ने तुरंट एक दूसरे को पहचान लिया बुढिया बोली बेटी तुम यहां और रानी भी हैरान होते हुए बोली अम्मा तुम यहां बड़ी देर तक दोनों भांती-भांती की बाते करती रही आखिर कुवर्नी बुढिया से कहने लगी अम्मा अब बताओ तुमने क्या नई बात अच्छी है वुढ तो कहने लगी नई बात मैंने तो कोई नई बात नहीं देखी है वो तो मेरे पास तुम्हें देने के लिए खाने के पैसे नहीं थे इसलिए मैं जूट कहा और नगाडा बाजया रानी ने कहा अम्मा घबराना नहीं मैं किसी को तुम्हारा नाम नहीं बताऊंगी बुढिया ने कहा कि मैं क्या देखा कब देखा इस तरह करके वो बुढिया आनाकानी करने लगी इस पर कुवर्णी ने उससे कहा देखो तो अम्मा यदि तुमने मुझे वो नई बात बताई तो जिन्दगी भर मैं तुम्हारी देखभाल करूंगी तुम्हें रानी माता की तरह रखेगी उसकी यह बात सुनकर बुढिया खुश हो गई और अब बुढिया सब कुछ बताने को तयार हो गई उसने जो कुछ उसे च वरनी को यकीन हो गया की वो राजपत्र उसी का पती है वो तुरंत बुढिया से कहने लगी अम्मा मुझे उसे जगह पर ले चलो बुढिया बोली की नहीं बेटी वो पटल राज्य है वहां पर सांप है यदि किसी ने तुम्हें देख लिया तो तुम्हारी जान खत्रे मे पड़ सकती है लेकिन राणी ने उसकी एक भी नहीं सुनी और उसे उसे जगह ले जाने के लिए है करने लगी आखर में बुढिया ने उसका कहना मान लिया और कहने लगी ठीक है मैं तुम्हें वहां लेकर चलती हूँ पर आज नहीं चल वहां जाना है तो शाम को ही जाना ह अगले दिन दोपहर को छोटी रानी बुढ़िया के साथ उसे मैदान पर गई और एक जगह छुपा कर गाय के आने की राह देखने लगी। उसे रास्ते से नीचे उतरने लगी तो बुढ़िया रानी से कहने लगी। गई कोई अद्रिश्य रूप से उसका दूध धोने लगा एक सफेद उमदा घोडे ने आकर एक कुंड में चलांग लगे तो राजपत्र के रूप में उपर आया वो राजपत्र दूसरे कुंड में नहाने लगा उसने वहां रखे नए कपड़े पहने नजदी की एक ठाली आ गई दूध की प्याली आ गई पान बीर आ गया राजपत्र सब ग्रहन करके सोने के लिए पलंक पर गया तो सोने से पहले सूर्यदेव का स्मरण करके वो दिये से पूछने लगा दिये दिये दीपान कर मेरे माता पिता क्या कर रहे हैं आज दिया कुछ जवाब नह तब राजपत्र को इसका संदे हो गया कि कुछ घटित हुआ है, वो उदास हो गया और ऐसा सोचकर कि जो कुछ हुआ है वो हो जाने दो, वो सोने के लिए बिस्तर पर लेट गया, अब रानी का संयम छूट गया, वो दोड़कर पती के पास गई और उसके पैर पकड़ने के ल लगी, राजपत्र तुरंथ ही अपनी पत्नी को पहचान गया, वो जट से पीछे हट गया और चिल्लाने लगा कि नहीं नहीं, मुझे मत छूना नहीं तो सर्वनाश हो जाएगा, रानी दोनों हाथ जोड़कर पती से अपनी भूल स्विकार करके माफी मांगने लगी, रानी ने कहा कि स्वामी मुझे भूल हो गई, मुझे आपसे नहीं पूछना चाहिए था कि आप रात को कहा जाते हो, मैं अपनी भूल स्विकार करती हूँ, मुझे मेरी भूल की सजा मिल गई है, अब आप घर चले आपके वियोग में आपके माता पिता ने बिस्तर है, आपकी प्रजा भी बहुत दुखी है, उसे पर राजपत्र कहने लगा कि एक बार तुम गलती कर बैठी हो, अब दोबारा गलती मत करना नहीं तो, जो अब मैं तुम्हें दिख रहा हूँ, वो भी नहीं दिखेगा, राणी अब विलाप करने लगी और जोर जोर से जमीन पर सर पटकने लगी, राजपत्र के मन में उसके प्रती दया उत्पन हो गई, वो उसे कहने लगा कि यदि तुम मुझे वापस पाना चाहती हो तो, तुम्हें एक काम करना होगा, काम बहुत कठिन है, लेकिन वो तुम अकेले ही करना होगा, राणी कहने लगी, कहो स्वामी कितना भी कठिन काम हो, मैं उसे अवश्य पूर्ण करूंगी, इसके बाद राजपूत्र ने उसे बताया कि इस पटल से उपर जाते ही तुम्हें एक घना जंगल नजर आएगा, ऐसे छे जंगल पार करने के पश्चात सात्वा जंगल मिलेगा, वो जंगल सबसे घना है, उसे जंगल में बीचों बीच एक पीपल का पेड है, उसके आसपास की जगा पेट फंदे जताए, कांटे इत्यादी से ढख चुकी है, वहां बाग से भालूसा सभी की धमा चोकडी बैठी है, तुम्हें उन सब को वहां से भाग कर वो जगह साफ करनी है, की गोबर से लिपाई करके उसे पवित्र बनाना है, रंगोली से सजाना है, उसके बाद वहां धूप कपूर और अगर बत्ती जलानी है, फुल कुमकुम से पेड के तने की पूजा करनी है, दूध दही से बने चावल का भोग चड़ता है ये सब तुम्हें दोपहर को बारा बजाने के पहले करना है, बारा बजाने के समय तुम्हें उसे जगह पर बैठकर सूर्य भगवान का ध्यान करना है, ठीक बारा बजे सूर्य भगवान का रत वहां उत्रेगा भगवान सूर्य देव वो सब देखकर खुश हो जाएंगे और कहेंगे जिस किसी ने ये सब किया है उसे मैं मन चाहा फल दूँगा तो तुम भगवान सूर्य देवता के सामने जाकर उनके रत का दाहिना घोड़ा मांगना सूर्य देव के हां करने के बाद मैं तुम्हें मिल जाऊंगा इतनी बात कहकर राजपत्र अपने पलंग पर सो गया और छोटी रानी घर होने की राह देखने लगी भोर होते ही वो बुढ़िया के साथ गए की पूंच पकड़ कर उपर आ गई उपर आने के बाद वो बुढ़िया से कहने लगी अम्मा अब मैं अकेली ही आगे जाऊंगी तो भोजनाले वापस जाओ बुढिया को भोजुनाले में जाने के लिए कहकर वो जंगल में जाकर राजपत्र की बताई जगा ढूंढने लगी कुछ देर बाद उसे वो जगा मिल गई और किसी तरह सभी को वहां से भाग कर उसने वो जगा अच्छी तरह से साफ कर दी ये सब करने के बाद जैसे राजपूत्र ने बताया था वैसी लिपाई पोटी करके वापस आ गई दूसरे दिन रानी पी फटने से पहले उठी और जंगल में उसे जगा पहुँची वहां जाकर उसने इत्र गुलाब का पानी चिड़कर वो जगा सुगंधित की फिर धूप अगर बत्ती जलाकर उसे पवित्र किया और पूजा की सबसे सामगरी वहां तैयार रखकर सूर्य भगवान का ध्यान करने बैठ गई जैसा की उसके पती ने बताया था दोपहर को ठीक बारा बजे बजे सूर्य भगवान का रथ उसे पीपल के पेड़ पर आकर रुख सूर्य भगवान ने जब रथ से नीचे देखा तो वहां का सुगंधित वातावरण देखकर वो बहुत प्रसन हो गए फिर वे बोले जिस किसी ने ये काम किया है वो यहां आकर आज मुझे कुछ भी मांगे मैं उसे दे दूँगा रानी ने जब ये शब्द सुने तो बिना समय गवाई दोड़ कर उनके सामने आ गई उनको साश्टांग नमसकार करके बोली भगवान वो मैं ही हूँ मैं ही यह जगा साफ की है सूर्य भगवान ने कहा अच्छा तुम्हें जो चाहिए वो मांगो रानी बोली भगवान मुझे आपके रत का दाहिना घोड़ा चाहिए सूर्य भगवान बोले नहीं नहीं मैं तुम्हें और कुछ भी दे सकता हूँ मेरे रत के बारा घोड़े हैं तुम चाहो तो कोई और घोड़ा मांग लो लेकिन ये दाहिना घोड़ा नहीं मैं तुम्हें वो नहीं दे सकता छोटी रानी ने एक नहीं सुनी वो सूर्य देव से एक ही बात कह रही थी वहीं दाहिना घोडा दे दीजिये नहीं तो मैं आपके पैरों में गिरकर अपनी जान दे दूँगी अब सूर्यदेव धर्म संकट में पड़ गए उन्होंने वचन दे दिया था अब वो अपने वचन से पलट भी तो नहीं सकते थे सूर्यदेव ने कहा ठीक है मैंने तुम्हें वो घोडा दिया लेकिन वो तुम्हें यहां नहीं मिलेगा तुम्हें उसे पाताल में जाकर लाना होगा रानी बोली भगवान पाताल में ही क्या उन्हें पाने के लिए मैं कहीं भी जा सकती हूँ रानी को वच्छन देकर सूर्यदेव अपने मार्ग चले गए और इधर रानी जंगल से अपने भोजनाले में आ गई फिर वो बुढिया को लेकर उसे मैदान पर आ गई जल्दी ही शाम हो गई शाम होते ही वहां वो गई आ गई और उसने सिंग मार कर सुरंग का पत्थर हटाया तथा नीचे उतरने लगी रानी और बुढिया जल्दी जल्दी उसकी पूंच पकड़ कर उसके साथ ही नीचे उतर गई नीचे पाताल में सब घटनाएं पहले की तरह ही घटने लगी लंग पर जाकर बैठना तो उसे खाने की थाली दूद की प्याली आना पान बीडा आना लेकिन आज एक नई घटना घटी आज दो दो थाली डोड दूद की प्याली दोडी पान बिडी उसके सामने आए वो कुछ नहीं बोला अपने हिससे की थाली खाकर दूद पीकर और पैन बेडा चबाकर वो सोने चला गया और हमेशा की तरह दिये से पूछने लगा दिये दिये दीपान कर मेरे माता पिता क्या करते हैं दिये ने बताया वे दोनों तुम्हारा शौक में करने की स्थिती में पहंच गए हैं ये सुनते ही उसकी आँखों से आँसू टपकने लगे फिर वो पूछने लगा दिये दिये दीपान कर मेरा राज्य कौन चला रहा है डिये ने बताया तुम्हारा राज्य प्रधान चल रहा है और वो सब कुछ हड़क चुका है वो प्रजा पर बहुत अत्याचार कर रहा है ये सुनकर राजपत्र को बहुत गुस्सा आया वो गुस्से से अपनी मुठी भेजने लगा अब वो पूछने लगा दिये दिये द सयम जवाब दे गया वो दौडकर पती के सामने आ गई राजपत्र रानी से कहने लगा कि अब मैं तुम्हें मिल गया हूं रानी ने पूछा कि क्या तुम सच कह रहे हो आप अब फिर से घोड़ा तो नहीं बनेंगे राजपत्र कहने लगा नहीं, मैं अब दोबारा घोडा नहीं बनेगा राजपूत्र ने रानी से कहा, तुमने मुझे अपने के लिए इतने सारे कश्ट उठाए हैं इसलिए देव ने मुझे सांगा के लिए घोडे के जन से मुक्त कर दिया है राजपूत्र ने बड़े प्यार से कहा, और उसे गले लगाया, उसके आंसू पोछे कुछ देर पस्चात भोर हो गई तो, गाय की सकल तूटी और वो उपर भूलोक जाने लगी रानी राजपत्र और बुढिया उसकी पूँच पढ़कर उपर आ गए उपर आने पर वे सीधे भोजनाले में पहुंचे उन्होंने वहां का सब सामान लोगों में बांट दिया और भोजनाले को ताला लगाकर अपने राजजे में लोट गए राजपत्र को वापस आता देखकर प्रधान घबरा गया राजपत्र ने उसे बंदी बना कर क्या खाने में डाल दिया और राजजे की बागडोर अपने हाथ में ले ली उसके बाद वो अपने माता पिता से मिलने उनके महल में गया राजपत्र देखा है कि उसके माता पिता उसके शोक में अस्थी पंजब बने हुए है पुत्र को वापस आया देखकर मरनासन राजा रानी की आँखों से टपटप आंसू बहने लगे उन दोनों ने पुत्र को गले लगाया उसे प्यार से सहलाया इतना होने के बाद उनके सिहत में एकदम सुधार आने लगा कुछ दिनों में ही वे बिस्तर से उठकर बैठ गए पुत्र को आशीश देने लगे राजपत्र के आने की खबर तुरंत राज्य भर में फैल गई प्रजा खुशी से फूली नहीं समय प्रजाजन राजमल के सामने इकठे हो गए राजपूत्र ने भी उन्हें दर्शन दिये और वचन भी दिया कि आज से उन्हें कोई दुख नहीं पहुँचाएगा राजा ने अपने पुत्र का राज्या भिशेक करके उसे सिंघासन पर बिठाया और बहु को महारानी का दर्जा दे दिया इसके बाद वो स्वयम अपनी पत्नी के साथ इश्वर स्मरण करते हुए खुशी से दिन बिताते हैं महाराजा बना राजपत्र अच्छी तरह से राज्य चलने लगा और अपनी पत्नी के साथ सुख शांती से जीवन बिताने लगा रानी ने उसे बुढ़िया को अपने ही पास रख लिया वो उसकी अच्छी तरह से देखभाल करने लगी बुढ़िया और उसके बुढ़ापे के दिन खुशी से गुजरने लगे आशा करते हैं आपको हमारी एक कहानी पसंद आई होगी आपको हमारी यह कहानी कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताएं आपको हमारी यह कहानी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को अंध तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद